नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ आयुषी श्रीवास्तव। प्रधानमंत्री NarendraModi के आत्मनिर्भर स्वदेशी और वोकल फॉर लोकल का प्रभाव कितना व्यापक है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि चाइनीज मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स हिंदुओं के पवित्र त्योहार दीपावली को भी अपने एजेंडे के खिलाफ या एजेंडे के लिए इस्तेमाल करता नजर आ रहा है। चीन का मानना है कि चाइनीज लड़ियों के बिना दीपावली काली रहने जा रही है। जी हां, दरअसल चीनी सामान के बहिष्कार और स्वदेशी को लेकर बढ़ रहे जागरूकता का प्रभाव अब चीनी बाजार में नजर आने लगा है। यही वजह है कि चीनी सरकार बौखलाई हुई है। दरअसल ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक चीन की सरकार का कहना है कि चाइनीज एलईडी लड़ियों के बिना भारत में दीपावली की रात काली रहेगी। इसी के साथ ग्लोबल टाइम्स ने प्रधानमंत्री NarendraModi के वोकल फॉर लोकल की मुहिम का भी मजाक बनाने का प्रयास किया है। बता दें, वोकल फॉर लोकल अपील की आलोचना करते हुए ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि पीएम मोदी के इस अपील का असर नहीं हो रहा है। उनकी इस अपील के बावजूद भारतीय कारोबारी और उपभोक्ता चीन से बड़ी मात्रा में एलईडी लाइट्स खरीद रहे हैं और ये मांग इतनी ज्यादा हो गई है कि चाइनीज कंपनियों को सप्लाई करने में समस्या आ रही है, जिस कारण चीनी कंपनियां दिन रात काम कर रही है। बता दें, ग्लोबल टाइम्स ने अपनी बात को साबित करने के लिए एक फैक्ट्री के सेल्स मैनेजर वोंग के बयान का उल्लेख भी रिपोर्ट में किया है। इस रिपोर्ट में वोंग के हवाले से कहा गया है कि दीपावली के समय पर ऑर्डर की आपूर्ति यानी कि इंपोर्ट करने के लिए कंपनी अक्टूबर महीने से अपनी पूरी क्षमता के साथ चल रही है। सेल्स मैनेजर का कहना है कि बड़े पैमाने पर उत्पादों का निर्माण होने से लागत कम आती है। बता दें, रिपोर्ट में से सेल्स मैनेजर के बयान को कोट करते हुए कहा गया है कि उन्हें दसियों लाख इकाइयों से जुड़े निर्यात ऑर्डर मिले हैं, यानी कि एक्सपोर्ट ऑर्डर मिले हैं, जिसमें भारत का नाम भी शामिल है। उनकी ऑटोमेटेड प्रोडक्शन लाइन का हर दिन करीब एक लाख एलईडी लाइट बनाती है, मगर ये ऑर्डर पूरे करने के लिए पर्याप्त नहीं है, इसीलिए वो अपनी प्रोडक्शन लाइन बढ़ा रही है। बता दें, इसके बाद वोंग के बढ़ते कारोबार के दम पर ग्लोबल टाइम्स ने भारत में बिन एलईडी के लाइट का मुद्दा खूब भुनाया है और ये बखान किया है कि उनकी कंपनी किस प्रकार की लाइटें बनाती है। बता दें कि चीन के मुख्य पत्र का अपनी किताबों से भी कहना है कि भारत सरकार ने अप्रैल महीने में चीन निर्मित इलेक्ट्रॉनिक सामानों पर निर्भरता कम करने के लिए कदम उठाए थे, लेकिन उनके पास इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों की मांग में कमी भी नहीं है। रिपोर्ट में साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के हवाले ये कहा गया है कि दिवाली के मौके पर भारत एलईडी बल्बों का भी बड़े मात्रा में चीन के आयात करना, करना चाहता है।
भारत की आयात की एक रकम करीब तेरह दशमलव चार करोड़ डॉलर, डॉलर है। ग्लोबल टाइम्स की माने तो अभी भी भारतीय कारोबारी उनसे संपर्क कर रहे हैं और उन्हें ऑर्डर दे रहे हैं। वहीं मुखपत्र में विशेषज्ञों के नाम पर सिंधु यूनिवर्सिटी में नेशनल स्ट्रैटेजी इंस्टीट्यूट के रिसर्च विभाग के निदेशक क्विन फेंग के हवाले से भी प्रोपेगेंडा फैलाया गया है, जहां फेंग ने कहा है कि मोदी सरकार ने चीनी सामानों पर निर्भरता कम करने के लिए त्योहारों के मौके पर लोगों से स्थानीय वस्तुओं की खरीदी करने की अपील की, लेकिन चीनी वस्तुओं की कीमत कम है और उनकी गुणवत्ता बेहतर होने से भारतीय उपभोक्ताओं में चीन निर्मित वस्तुओं की मांग काफी ज्यादा हो गई है। ऐसे में आगे उन्होंने कहा कि भारत में दीपावली प्रकाश का पर्व है, लेकिन चीन के एलईडी बल्बों के बिना ये दीपावली काली हो जाएगी, इसलिए भारतीय उपभोक्ता चीनी लाइट जमकर खरीद रहे हैं। जाहिर है कि चीन का दावा चाहे कुछ भी हो, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि प्रधानमंत्री NarendraModi के आह्वान के बाद से लोगों ने चीनी लाइट्स और सामानों का बहिष्कार किया है। ट्विटर पर स्वदेशी दिवाली जैसे शब्द डालने पर अनेकों लोगों द्वारा चलाए जा रहे ऐसे अभियान सामने आए हैं, जिसमें विदेशी कंपनियों के हर सामान को बॉयकॉट करके स्वदेशी चीजों की ओर लोगों की, लोगों को आकर्षित करवाया जा रहा है। हालांकि भारतीय ब्रांड भी खुद को स्थापित कर पाए और देश का पैसा चीन जैसे मुल्कों में भी ना जाए। इस रिपोर्ट में आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी हमारे चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।